Hello friends, welcome to Bhawana Jaiswal recipe. आपके लिए मैं एक न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ जिसका नाम है Besan Uthappam, जिसे ना तो दाल से बनाएंगे ना ही चावल से बनाएंगे, सिर्फ बेसन से ही बनाएंगे और ये बहुत ही इजी वे में बना सकते हैं और इसे breakfast में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम बनाते हैं Besan Uthappam.
लिया है, जैसा आप देख रहे होंगे दो कप हमने यहाँ पर बेसन लिया है और वेट के अकॉर्डिंग 250 ग्राम के करीब होगा ये। और इसके अंदर हम बेसन मिक्स कर देते हैं। साथ में यहाँ पर हम नमक डालते हैं, हाफ स्पून के करीब नमक है, उसे मिक्स कर देते हैं इसके अंदर। और यहाँ पर हमने खट्टी दही ली है, जैसा कि आप देख रहे होंगे ये दही घर की है और ये बहुत गाढ़ी भी है। और उत्तपम बनाने के लिए आप खट्टी दही लें तो बहुत अच्छा रहेगा। और इसके अंदर इसको मिक्स कर देते हैं, सारा डाल देते हैं और साथ ही इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। चीला और उत्तपम दोनों बहुत ही डिफरेंट होता है, तो मैं आपको आज उत्तपम बता रही हूँ कि किस वे में, बहुत इजी वे में बिना आटा और दाल के आप बेसन का उत्तपम बना सकते हैं। तो आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। तो साथ में इसके अंदर हम सोडा डालेंगे, हाफ स्पून के करीब सोडा है, तो उसे मिक्स कर देते हैं और अच्छी तरह से चला लेते हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा ये गाढ़ा दिख रहा है तो इसके अंदर हम पानी डाल देते हैं, जिससे बैटर अच्छी तरह से इसके अंदर घुल जाए। और ये अच्छी तरह से इस तरह आप चलाते रहें। बहुत इजी और आप breakfast में इसे बना सकते हैं उत्तपम को। इस तरह आप इस तरह मिक्स कर दें और मिक्स करने के बाद इसे आप देखेंगे इस तरह की कंसिस्टेंसी अभी बहुत ही गाढ़ी है, तो थोड़ा सा और हम पानी इसके अंदर मिक्स कर देते हैं। अगर आपके पास खट्टी दही नहीं हो और दही अगर खट्टी नहीं हो तो आप दही जो डालेंगे, जो नॉर्मल दही आप डालेंगे वो पूरा दही में ही घोलेंगे, जिससे कि उत्तपम आपका बहुत अच्छा बनेगा। मेरा दही तो बहुत खट्टा था इसलिए मैंने एक बॉल यूज़ किया है। इस तरह की कंसिस्टेंसी हो गई है, तो इसे अब हम 20 मिनट के लिए रख देंगे। उत्तपम की टॉपिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पर सामने आप देखेंगे प्लेट में मैंने प्याज लिया है जिसे मैंने कट कर लिया है बहुत महीन महीन, और टमाटर है, एक टमाटर है, धनिया की पत्ती है और ये हरी मिर्च है। तो इसे हम तब तक ये बैटर 20 मिनट के लिए बेसन हो रहा है तो उस बीच में हम ये टॉपिंग बना लेते हैं। तो इसमें हल्का सा नमक डाल लेते हैं और थोड़ा सा लाल मिर्च हल्का सा डालेंगे क्योंकि हरी मिर्च भी है इसके अंदर, और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। चीला और उत्पम में फ़र्क ये होता है कि चीला में जब हम बनाते हैं तो बेसन के अंदर हम डाल देते हैं सारी कुछ चीज़, बट उत्पम जब बनाएंगे तो हम बेसन के ऊपर डालेंगे और उसकी टॉपिंग करेंगे। तो ये आपका टॉपिंग बिल्कुल रेडी हो गया है। इसी तरह आप भी बना लीजिए। बेसन के अंदर हमने दही और सोडा डाला था और 20 मिनट के लिए रख दिया था। अब आप देखेंगे इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी हो गई है। तो ये थोड़ा सा बहुत गाढ़ा हो गया है। तो इसे जब हमें बनाना होता है तब इसके अंदर हम थोड़ा सा ये दही का पानी डाल दीजिए या थोड़ा सा पानी हो आपके पास तो वो डाल दीजिए, जिससे कि थोड़ा सा हल्का सा फॉलिंग कंसिस्टेंसी हो जानी चाहिए। तो ये देखेंगे इस तरह इसको आप मिक्स कर लें अच्छी तरह से। बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट है ये उत्पम, लाइट है, ज़्यादा ऑयल भी नहीं है इसके अंदर, मसाले भी नहीं है और बहुत ही सॉफ्ट होता है ये। तो इस तरह डालने के बाद इसे मिक्स कर लें। अब आप देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो चलिए अब हम तवे की तरफ चलते हैं और इसे एक एक करके उत्पम बनाना स्टार्ट करते हैं। तवे को हमने गरम कर लिया है और आप देखेंगे कि तवा अच्छी तरह से हमने गरम कर लिया है और इसमें साथ में यहाँ पर हम ऑयल ले लेते हैं और इसको एक बार ऑयल से अच्छी तरह से इसे ब्रशिंग कर देते हैं, जिससे कि उत्पम हम डालें तो वो चिपके नहीं इसके अंदर। और हमने फ्लेम को यहाँ पर स्लो रखा है। तो अब आप देखेंगे इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। तो अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके चीले और इसमें फ़र्क ये होता है कि आप जब ये उत्पम बना रहे हैं तो आप इस तरह आप इसको डालेंगे, प्रेस नहीं करेंगे और इसको आप इस तरह डालेंगे। हमने यहाँ पर तीन चम्मच डाल दिया है और इस तरह इसको करने के बाद बेसन को और ऊपर से हम ये टॉपिंग जो बनाया था उसको इसके ऊपर डाल देते हैं। बहुत ही सुंदर लग रहा है और बहुत ही यमी भी है। इस तरह की इसको टॉपिंग इसको थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर देंगे। चीले को हम पतला बनाते हैं बट उत्पम को हम मोटा रखते हैं। इस तरह आप कर लें और करने के बाद इसको आप ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल दें, हल्का सा ऑयल डाल दें इसके अंदर और ढक देते हैं हम इसे पाँच मिनट के लिए। इसे इस तरह ढक दें। अगर आपके पास स्टील का प्लेट है उससे भी ढक सकते हैं, नहीं तो इस तरह का आपको प्लेट अगर हो आपके घर में हो ढकने का तो आप उससे ढक सकते हैं। तो पाँच मिनट के लिए हम ढक देते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे हम उठाकर देखते हैं और बहुत ही हल्के हाथों से आप देखेंगे कितना सॉफ्ट है ये उत्पम। और इसे टर्न कर देंगे। वाह, आप देखेंगे कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छा कलर आया है। और आप जब भी बनाएं उत्पम इसे स्लो में बनाएं, बिल्कुल स्लो फ्लेम में ही बनाएंगे।
इसे वापस एक बार ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। उसके बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो हम वेट करते हैं पाँच मिनट का। पाँच मिनट के बाद वापस देखते हैं उत्पम कैसा बना हुआ है। तो इसे वापस टर्न कर लेते हैं। अब आप देखेंगे बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो अच्छी तरह से ये हो गया, एक बार चेक कर लेते हैं। बिल्कुल ये हो गया है और इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। आप देखेंगे इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो आप देखेंगे इसे हमने प्लेट में निकाल लिया है और थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। इसी ड्यूरेशन में मैं दूसरा उत्पम बना लेती हूँ। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, प्ले सबसे पहले ये जो अपना तवा है इसको साफ़ कर लेते हैं और थोड़ा सा ऑयल इसके अंदर हम डाल देते हैं जिससे ये चिपके नहीं। अच्छी तरह से स्प्रेड कर देते हैं इसको। और ये जो बैटर है वापस इसे देखिए हम कैसे किस तरह डालते हैं। थ्री स्पून के करीब आप डाल दें। इस तरह डालने के बाद आप इसको फैलाना नहीं है, बस इसको थोड़ा सा ऐसे इसके ऊपर ऐसे हल्का सा प्रेस कर दें। और जो टॉपिंग हमने बनाई है इसको ऊपर से डाल देते हैं। हमने इस बार बहुत छोटा सा बनाया है और इस तरह ये टॉपिंग इसकी कर देते हैं। टमाटर डालते हैं, टमाटर से अच्छा लगता है, कलर अच्छा आता है। और थोड़ा सा चारों तरफ से ऊपर से एक बार और ऑयल डाल देते हैं। बहुत ही कम ऑयल लगता है इसके अंदर। और इसे वापस पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं। पाँच मिनट के बाद इसे उठाकर देखते हैं और टर्न कर देते हैं हम इसे। कर दिया है और यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल एक बार और डाल देते हैं। एक बात यहाँ बताना चाहूँगी कि अगर आपको उत्पम थोड़ा क्रिस्पी चाहिए तो इसके अंदर आप सूजी भी ऐड कर सकते हैं और सूजी ऐड करने के बाद ये थोड़ा क्रिस्प हो जाता है। मगर मेरे को तो उत्पम मुलायम ही सॉफ्ट अच्छा लगता है, इसलिए हमने यहाँ पर सूजी नहीं डाला है। तो इसे फिर पाँच मिनट के लिए हम रख देते हैं। दूसरे साइड भी उत्पम हो गया है तो इसे वापस मैं टर्न कर देती हूँ। आप देखेंगे इसका कलर कितना अच्छा आया है। और गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बेसन का उत्पम बिल्कुल बनकर रेडी हो गया है और आप देखेंगे कि ये कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही सॉफ्ट है। इसे आप धनिया की चटनी के साथ खाएं या नारियल की चटनी के साथ खाएं, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। होप आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और इजी वे में बन जाता है। तो अपने ब्रेकफास्ट में इसे ज़रूर अप्लाई करें, बेसन का उत्पम। होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आई है तो लाइक करना ना भूलें। Till then, goodbye and have a happy cooking.